आजकल जो ब्लॉगिंग है ना, ब्लॉगिंग बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है। इंडिया में अगर टॉप क्रिएटर को आप देखोगे तो व्यू के हिसाब से तो ज़्यादातर ब्लॉगर ही आपको मिल जाएगा। एलविश यादव हो, फिर आपका सौरभ जोशी हो, सौरभ जोशी तो नंबर वन ब्लॉगर है। तो ब्लॉगिंग जो है ना वो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है। अगर आप भी एक ब्लॉगर बनना चाहते हैं तो कुछ टिप मैं आपको देने वाला हूँ जिसे आप यूज़ करके एक बहुत ही अच्छा खासा ब्लॉगिंग वीडियो आप बना सकते हैं, अच्छा खासा इंटरेस्टिंग एक ब्लॉगिंग वीडियो बना सकते हैं, जिससे आपका जो ब्लॉग चैनल है वो बूम करने का चांस बहुत ज़्यादा हो जाएगा। सबसे पहला जो टिप्स है वो है आपको रियल रहना पड़ेगा। देखो, लोग ब्लॉगिंग में क्या देखने आते हैं? लोग ब्लॉगिंग में आपको देखने आते हैं, आपका पर्सनैलिटी को देखने आते हैं। अगर आप उसे फेक करके दिखाते रहोगे तो कितने दिन तक आप फेक कर पाओगे? कभी ना कभी तो आपका चेहरा सामने आएगा। जब भी आपका रियल चेहरा सामने आएगा तो लोग आपको देखना बंद कर देगा। इसीलिए ब्लॉगिंग में आपको रियल रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा चीज़ है इंटरेस्टिंग एलिमेंट। आप अपना जो ब्लॉगिंग है उसमें कोई ना कोई आपके अलावा भी मतलब कोई ना कोई इंटरेस्टिंग एलिमेंट आपको दिखाना पड़ेगा जिसे देखने के लिए लोग आएंगे। देखो, आप तो कोई सेलिब्रिटी हो नहीं कि लोग आपको देखने के लिए आएंगे, तो इसीलिए इम्पोर्टेंट यही है कि आपके अलावा भी कोई ऐसा एलिमेंट हो जिसे लोग देखने के लिए आए। वो ट्रेवल ब्लॉगर के लिए कोई अच्छा अच्छा जगह हो सकता है, जैसे लद्दाख वगैरह तो लोग बहुत ज़्यादा ब्लॉग देखते हैं। फिर कोई चीज़ हो सकता है, आपका पेट्स हो सकता है, डॉग हो सकता है, कैट हो सकता है, ये सब हो सकता है। फिर कोई इंसान हो सकता है जैसे कि आपका भाई बहन, आपका पत्नी, आपका बेटी बेटा, ये सब हो सकता है। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग एलिमेंट आपको अपना जो ब्लॉग है उसमें ऐड करना पड़ेगा। अभी ब्लॉगिंग वीडियो को इंटरेस्टिंग करने के लिए, एंगेजिंग करने के लिए आपको हर ट्वेंटी सेकेंड में क्लिप चेंज करना पड़ेगा। मतलब आप शायद अपना जो कैमरा एंगल है उसे चेंज कर सकते हैं, कुछ और चीज़ दिखा सकते हैं। मतलब आपको हर ट्वेंटी सेकेंड में अलग-अलग क्लिप यूज़ करना पड़ेगा। ये क्यों होता है? देखो, इंसान का जो आ, क्या कहते हैं इसे, अटेंशन का जो टाइम है ना, वो सिर्फ बीस सेकेंड होता है। तो इसीलिए आपको हर बीस सेकेंड में अगर आप अलग-अलग क्लिप यूज़ करते रहेंगे तो लोगों को आपका जो ब्लॉग है वो बोरिंग नहीं लगेगा और लोग ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आपका जो वीडियो है वो देखेगा, जिससे आपका वॉच टाइम जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगा और आपका ब्लॉगिंग वीडियो वायरल होने का चांस ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब चौथा जो टिप्स है वो है आप वाइड एंगल लेंस यूज़ करें। जब भी आप ब्लॉगिंग करो तो वाइड एंगल लेंस अगर आप यूज़ करते हैं तो क्या होगा, इससे आपका जो ब्लॉगिंग का जो वीडियो है वो बहुत अच्छा दिखेगा। और ब्लॉगिंग के लिए जो लास्ट टिप है वो है कि आप कैमरे में आई कांटेक्ट कीजिए। देखो, अगर आप कैमरे में नहीं देख के कहीं दूसरी तरफ देख के बात करोगे तो उससे आप जो जनता है जो आपका ऑडियंस है उसके साथ कनेक्ट नहीं कर पाओगे। इसीलिए कैमरा का जो लेंस है उसमें देख के ही आप बात करिए, जिससे आपका जो ब्लॉगिंग है वो अच्छा होगा और आपका जो ऑडियंस है उसके साथ आपका जो कनेक्शन है वो बहुत अच्छा होगा। तो यही पांच टिप्स आप यूज़ करके एक बहुत ही अच्छा लेवल पे ब्लॉग बना सकते हैं। इसके साथ भी आप बैकग्राउंड म्यूजिक वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, वो सब भी एडिशनल है। पर ये जो पांच चीज़ है इसे अगर आप ध्यान में रख के vlogging video बनाते हैं ना, तो आपका जो ब्लॉगिंग का वीडियो है, आपका जो ब्लॉग है वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनेगा।